अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका BABLOO LAHORI। आज की वीडियो थोड़ी डिफरेंट है बिकॉज़ आज मैं boya के दो latest dual channel wireless mics को review करने वाला हूँ। अगर आप YouTuber हो, मेरी तरह content creator हो, आपको अच्छे माइक्स चाहिए, वायरलेस माइक दो बंदों वाले, आपको इंटरव्यूज़ करने हैं, आपको पॉडकास्ट करनी है, आपको व्लॉगिंग करनी है, जो भी आपकी रिक्वायरमेंट है, और बजट रेंज के अंदर रहते हुए एक अच्छी क्वालिटी चाहिए आपको माइक्स में, और अस्सी नब्बे हज़ार पे आप महंगे जो ब्रांड है उनके माइक्स पे नहीं लगाना चाहते, तो ये वीडियो फिर आपको देख लेनी चाहिए। देखो, क्वालिटी वाइज boya एक काफ़ी बेटर ब्रांड है। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, बिकॉज मैंने पर्सनली इनका ये जो सबसे सस्ते वाला माइक है ना, एम वन, और बड़ा पॉपुलर माइक है क्रिएटर्स में, बहुत सारे क्रिएटर आज भी ये माइक यूज़ करते हैं, लंबी तार वाला माइक है और बेहतरीन गुजारा करता है, सस्ते में मिल जाता है, बजट के अंदर आ जाता है हर बंदे के। कई दफ़ा इसकी तार पैरों के नीचे अटकी है, भाई ये नहीं हिलता, आज भी परफॉर्म कर रहा है। बस मैंने इसको साइड पे इसलिए किया कि मैं वायरलेस माइक, boya का जो वायरलेस माइक है, इसी के ऊपर स्विच हुआ हूँ। तो पहला जो माइक है मेरे पास ये है boyalink माइक, अभी रिसेंटली लॉन्च हुआ है boya की तरफ से, और इसमें थ्री डिफरेंट अडाप्टर्स हैं। आईफोन्स के साथ भी चलता है, एंड्रॉयड के साथ भी चलेगा, कैमरा के साथ भी चलेगा, मतलब ऑल इन वन टाइप का माइक है। काफ़ी कॉम्पैक्ट और पोर्टेबल टाइप का साइज़ भी है इसका, एच डी नॉइज़ कैंसिलेशन भी है। उसके अलावा अगर ऊपर देखो तो टू इयर्स ब्रांड वारंटी भी मैंशनड है। तो बॉक्स ओपन करते ही अंदर से एक अच्छी क्वालिटी का कैरी पाउच है, उसके अलावा एक टाइप सी केबल है, और फिर आता है जी ये ब्लैक केस के अंदर जो मेन प्रोडक्ट है, मतलब ये जो केस है ना, इसकी अपनी भी battery as a power bank काम करेगा, दो बार इसको चार्ज कर सकता है इस माइक्स को। ओपन करते हैं तो अंदर ये साइड पे दो माइक्स हैं इसके, और काफ़ी कॉम्पैक्ट लाइट वेट हैं और काफ़ी अच्छी बिल्ड के अंदर लग रहे हैं। उसके अलावा यहाँ पे दो कनेक्टर्स हैं और ये मैग्नेटिकली इसे रेस्ट करते हैं इस केस के अंदर ना, मतलब ऐसे नहीं है कि फ्री में फिर रहे हैं। और ये एक रिसीवर है, इसके साथ अभी कैमरे का कनेक्टर लगा हुआ है तो ये कैमरे को लगेगा, बाकी आपने आईफोन के साथ यूज़ करना है या स्मार्टफोन के साथ यूज़ करना है तो वो आपकी चॉइस है। तो ये जो केस है जब पावर बैंक केस काम करता है, ये इसकी अपनी इंडिकेटर लाइट है जो इसकी बैटरी को शो करती है कि कितनी रह गई हैं। उसके अलावा यहाँ पे एक चार्जिंग पोर्ट है जहाँ से ये केस चार्ज होगा, और केस की जो बिल्ड क्वालिटी है ये भी काफ़ी बेटर लग रही है। और जैसे ही आपका जो माइक है आप यूज़ कर लेंगे, आप यहाँ पे केस के अंदर रखेंगे तो ये रेड लाइट शो करिए कि ये चार्जिंग पे आ गया हुआ है। तो ये इसका रिसीवर है। अगर रिसीवर का ओवरव्यू देखें तो इसका ये पावर ऑन का बटन है, उसके अलावा यहाँ पे बटन है मोनो और स्टीरियो रिकॉर्डिंग के लिए। अगर ये आपकी जो नॉब है ये एस की तरफ है मतलब मोनो एक्टिवेट है, और अगर आप इसको एम की तरफ कर देंगे तो मतलब स्टीरियो एक्टिवेट है। तो ये चीज़ आपके माइंड में रहे। और इसका जो कनेक्टर है उसको चेंज करने के लिए जो ब्लू बटन है आप इसको साइड पे करेंगे और कनेक्टर को आगे को पुश करेंगे तो ये उतर जाएगा। और दूसरा कोई कनेक्टर लगाना है तो सिंपली यहाँ से इसको आप पुश करेंगे पीछे को तो ये यहाँ पे अटैच हो जाएगा। और इसके ये जो माइक है इसके साइड पे आप देखते हो तो ये पावर ऑन या म्यूट के बटन्स हैं। उसके अलावा ये जो नीचे ब्लू से बटन नज़र आ रहे हैं इससे आप गेन लेवल जो है माइक का वो अप डाउन कर सकते हो। सिक्स लेवल होते हैं गेन के। अगर इन दोनों बटन्स को आप एक साथ पुश करेंगे तो नॉइस कैंसिलेशन एक्टिवेट हो जाती है। जैसे ये ग्रीन लाइट जलेगी मतलब यह है कि नॉइस कैंसिलिंग जो है ना वो एक्टिवेट हो गई है। और माइक के नीचे वाली साइड पे यहाँ पे टाइप सी पोर्ट है। अगर आप माइक यूज़ कर रहे हो, बैटरी इसकी डाउन है, तो आप यूज़ करते दौरान भी इसकी बैटरी को चार्ज कर सकते हो। देखो काफ़ी पतला सा और काफ़ी कॉम्पैक्ट साइज़ का है, वज़न भी ज़्यादा नहीं है, तो आप डायरेक्टली इसको यहाँ पे टी शर्ट पर अगर प्लेस भी करते हो तो एक तो बुरा नहीं लगता, दूसरा वज़न की वजह से टी शर्ट आगे को लटकती नहीं है। और मैं इस टाइम पे जो ये माइक यूज़ कर रहा हूँ ना, ये वायर के ज़रिए मैंने ये देखें, ये मेरी पॉकेट में रिसीवर है, अब ये भारी है, अगर इसको मैं ऊपर लगाता हूँ ना तो थोड़ी सी मतलब डिफरेंट सी फील आती है मुझे, तो ये लग सकता है ये लाइट वेट है। और बेसिकली ये जो boyalink माइक है ना, इसके नाम से ये आइडिया मिलता है कि ये कोई ऑल इन वन टाइप की इन्होंने चीज़ बनाई है। मतलब आपने आईफोन्स के साथ यूज़ करना है, आपने एंड्रॉयड के साथ यूज़ करना है, आपने D S L R cameras के साथ यूज़ करना है, तो अलग से माइक लेने की ज़रूरत नहीं है। जिससे इसके अंदर जो कनेक्टर्स अवेलेबल है आपने वो रिप्लेस करने हैं और प्लग एंड प्ले वाला काम है यहाँ पे। बाकी इसका ये जो कॉम्पैक्ट साइज़ का केस नज़र आ रहा है, ये एज ए पावर बैंक का भी काम करता है। जिस तरह बर्ड्स के होते हैं ना, एयरबड्स के केस पावर बैंक के काम करते हैं, सेम वैसे ही ये दो बार इसको चार्ज कर देता है ये माइक को ना, इसका केस। बाकी मैंने हंड्रेड से ज़ीरो परसेंट तो नहीं इसको करके देखा, लेकिन ओवरऑल इसकी जो बैटरी है वो अच्छी है। तो माइक मैंने स्विच कर लिया है, आपको अभी जो आवाज़ आ रही है ये boyalink माइक से आ रही है, रिसीवर लगा हुआ है कैमरे पे और ये माइक मैंने यहाँ पे अटैच किया हुआ है। तो क्वालिटी आप देख सकते हो, वैसे तो इंडोर में इतना नॉइस नहीं है और ना ही मैंने इसका नॉइस कैंसिलेशन अभी मोड एक्टिवेट किया है। तो किस तरह की ये वॉइस कैप्चर कर पा रहा है, बेटर क्वालिटी आप जज कर सकते हो। वीडियो के कमेंट्स में अपना फीडबैक ज़रूर देना। अभी मैं आउटडोर में आ गया हूँ, boyalink माइक मैंने अटैच किया हुआ है, इसकी जो माइक क्वालिटी है वो आपको मतलब सुन रहे हैं आप जो भी। बट एक चीज़ मैंने नोटिस किया है कि जैसे ही मैं दूसरी तरफ पे अपनी डायरेक्शन चेंज करूँगा ना तो इसका सिग्नल ब्रेक होता है। मैं आपको दिखाता हूँ सैंपल। जैसे ये देखें, अभी मैं आ रही होगी, लेकिन जैसे ही मैंने कैमरे की डायरेक्शन की तरफ मतलब मूव किया तो आवाज़ मतलब सिग्नल जो है वो फिट हो जाता है, स्टेबल हो जाता है। अभी देखें, अभी मैंने मूव कर लिया कैमरे की तरफ, तो यहाँ पे तो ये चीज़ मैंने इसमें नोटिस की है, तो मैंने सोचा मैं हाईलाइट कर दूँ। और बाकी इसकी जो रेंज है ना, इन्होंने 100 मीटर के आसपास मेंशन की है। दूर आप जितने मर्जी चले जाओ सिग्नल इसका स्टेबल रहता है, लेकिन शर्त ये है कि जो माइक की डायरेक्शन है ना वो कैमरे की तरफ या आपके स्मार्टफोन या आईफोन की तरफ होनी चाहिए। अभी मैंने इसका जो नॉइज़ कैंसिलेशन वाला फीचर है वो एक्टिवेट कर दिया। आउटडोर में परिंदों की भी आवाज़ है, वैसे भी थोड़ा एम्बिएंट नॉइस है यहाँ पे, तो देख सकते हो कि किस तरह की जो वॉइस क्वालिटी है ये boyalink प्रोवाइड कर पा रहा है। मतलब अगर आपने आउटडोर शूटिंग करनी है, व्लॉग्स करने हैं, जो भी करने हैं, तो ये माइक की जो वॉइस क्वालिटी है ना, इसका आपको एक अच्छा आइडिया मिल जाए। तो देखो boyalink माइक के मैंने फीचर्स आपको एक्सप्लेन कर दिए, इसकी माइक क्वालिटी भी आपको चेक करवा दी इंडोर आउटडोर में। जहाँ तक प्राइसिंग है इस माइक की तो चौबीस पच्चीस हज़ार रुपये के आसपास प्राइस है, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में रख दूंगा। और मेन जो चीज़ है ये लोकली भी अवेलेबल है, और अगर करंट कंपटीशन में देखते हो तो dual channel wireless mic के हिसाब से प्राइसिंग बुरी नहीं लगी मुझे। मतलब बाकी जो इसके बारे में कंप्लीट वर्डिक्ट है, मैं दूसरा माइक आपको दिखा लूँ जो S2 mini वाला है, फिर आपको एक कंप्लीट सा ओपिनियन देता हूँ। और boyalink के बाद जो मेरे पास दूसरा माइक है ना यहाँ पे, ये है boya का XM6 S2 mini। अब ये भी एक dual channel wireless microphone है।
इसका भी आपको एक क्विक सा टूर दे देता हूँ मैं। तो पैकिंग क्वालिटी इनकी काफ़ी अच्छी है बाय the way. अंदर से डब्बे में से भी दो डब्बे निकल रहे हैं। एक डब्बे में इनके आप देखते हो तो माइक्स हैं, दरमियान में रिसीवर है थोड़ा बड़े साइज़ का है, और जो इसके मतलब वो ट्रांसमीटर्स हैं ना जिनको माइक्स कहते हैं वो छोटे साइज़ के हैं। दो पर्सन के लिए फॉर एग्जांपल अगर आपने सिंगल पर्सन यूज़ करना है तो एक ट्रांसमीटर एक माइक को आप यूज़ कर सकते हो, दूसरे को बंद करके रख सकते हो, या दोनों के लिए यूज़ करना है तो मतलब वायरलेसली आप इंटरव्यूज़ करने हैं आपने, मतलब पॉडकास्ट जो भी आपकी रिक्वायरमेंट है वो आप कर सकते हो। उसके अलावा दूसरे डब्बे में से एक अच्छी क्वालिटी का कैरिंग केस निकल रहा है, उसके अंदर तीन केबल्स हैं टाइप सी वाली, जिनसे मतलब ये ट्रांसमीटर और रिसीवर वगैरह चार्ज होंगे। दो केबल्स हैं जो 3.5 mm वाली जैक वाली है, एक स्मार्टफोन के लिए है, एक डीएसएलआर के लिए। उसके अलावा विंड शील्ड्स भी हैं बॉक्स के अंदर, अगर आप आउटडोर में रिकॉर्डिंग कर रहे हो, थोड़ी हवा तेज़ चल रही है तो वहाँ पे आप इसको यूटिलाइज़ कर सकते हो। अब बेसिकली ये जो boya ने मॉडल बनाया ना X M six S two mini, अब इसका जो अपना रिसीवर है उसका साइज़ देखो, और ये जो ट्रांसमीटर है इसके दो जो दो माइक्स हैं मतलब ये कॉम्पैक्ट साइज़ के छोटे कर दिए हैं। प्रीवियसली जो मैं ये वाला माइक यूज़ कर रहा हूँ ना, जो इस टाइम पे चल रहा है, जिसमें से आवाज़ आप सुन रहे हो, ये मैंने वायर लगाई हुई है, एक्सटेंशन वायर, क्योंकि उसका जो माइक है वो भी इसी साइज़ का है और वो मेरी पॉकेट में, उसको मैं डायरेक्टली नहीं लगा सकता क्योंकि ना थोड़ा वज़न वज़न की वजह से अजीब सी फील आती है। तो उन्होंने मिनी वाला वर्जन निकाल दिया कॉम्पैक्ट साइज़ के साथ। अब इसके साथ आप वायर नहीं अटैच कर सकते, वो ऑप्शन उन्होंने नहीं दी हुई। आप इसको डायरेक्टली अपनी टी शर्ट के ऊपर इस तरह करके अटैच करोगे तो वेट भी फील नहीं होता, लाइक लाइट वेट है ये। और इसका ये है कि अगर एक पर्सन के लिए आपने रिकॉर्डिंग करनी है, लाइक जिस तरह मैं अभी सिंगल बोल रहा हूँ, तो मैं इसका एक जो माइक है ना वो यूज़ करूँगा, एक को मैं ऑफ़ कर दूँगा, इसको मैं यूटिलाइज़ नहीं करूँगा। अगर मैं किसी का इंटरव्यू कर रहा हूँ, दो बंदे हैं लाइक, तो फिर ये जो दोनों ट्रांसमीटर्स हैं, जो दो माइक्स हैं, इनको मैं यूज़ करूँगा। अब ये इसके माइक्स हैं दोनों, ये boya एस टू मिनी के। अब इसमें देखो आप कोई भी डिस्प्ले नहीं है, सिर्फ ये ब्लू सा डॉट नज़र आ रहा है। इसमें आप देखते हो जो कैमरे को लगता है रिसीवर, इसमें आपको डिस्प्ले मिलता है, ये ओलेड डिस्प्ले है। बटन्स देखते हो तो ये म्यूट का बटन है, एक बार प्रेस करोगे तो ये देखो म्यूट हो गई ऑडियो। यहाँ पे प्रेस करोगे ठीक है। उसके अलावा यहाँ पे जो प्लस माइनस के बटन है, यहाँ से आप गेन जो है ना, गेन लेवल उसको सेट कर सकते हो। अभी सिक्स के ऊपर है, फाइव फोर थ्री, ये इस तरह का कुछ सिनेरियो है यहाँ पे। और ये जो ऊपर आपको दो खड्डे नज़र आ रहे हैं, एक में माइक अटैच होगा जो यहाँ से निकल के आपके डीएसएलआर कैमरा में या स्मार्टफोन में अटैच होगा, और दूसरी जगह पे आप 3.5 पॉइंट फाइव एम एम वाला ऑडियो जैक लगा के ना यहाँ पे हैंड फ्री के थ्रू इसका रियल टाइम ऑडियो मॉनिटरिंग कर सकते हो, लाइक आवाज़ किस तरह की रिकॉर्ड कर रहा है। अभी ये जो आपको आवाज़ में नज़र आ रही है, ये एस टू मिनी माइक मैंने अटैच कर लिया अपनी शर्ट के साथ। एक अटैच किया, एक मैंने बंद किया क्योंकि मैं अकेला बंदा ही रिकॉर्ड कर रहा हूँ। आवाज़ की क्वालिटी कैसी आ रही है आप ये देख सकते हो। और दूसरा ये कॉम्पैक्ट साइज़ का कोई भारी नहीं है, जिस तरह लाइक मेरा ये प्रीवियस वाला माइक मैंने उतारा, पॉकेट में रखा हुआ था एक्सटेंशन लगा के, तो इसके साथ एक्सटेंशन नहीं लगा सकते, इसको आपको ऊपर ही लगाना पड़ेगा। आवाज़ की क्वालिटी किस तरह की आ रही है जज करके नीचे कमेंट में बता सकते हो। बाकी मैं आउटडोर में चलता हूँ, वहाँ पे भी इसकी क्वालिटी दिखाता हूँ आपको। और अभी मैंने माइक स्विच कर लिया, यहाँ पे आप देख सकते हो जो X M six S two mini वाला माइक है ना, वो मैंने अटैच कर लिया यहाँ पे। इसकी भी जो वॉइस क्वालिटी है आउटडोर में आप सुन सकते हो, काफ़ी एम्बिएंट नॉइस है यहाँ पे, परिंदे शरिंदे भी काफ़ी बोल रहे हैं। और मैं दूसरी साइड पे डायरेक्शन करके दिखाता हूँ कि इसका भी आपको आइडिया मिलेगा कि आवाज़ का जो सिग्नल है ना वो कैसा रहता है, डिस्टॉर्शन तो नहीं आती। और इसकी जो माइक की अच्छी क्वालिटी लगी, इसका सिग्नल था।
boya link signal break कर रहा था। तो ये आप देख सकते हो, मुंह कैमरे की तरफ हो या मुंह किसी दूसरी डायरेक्शन में भी आप करो तो आवाज़ की जो क्वालिटी है ना, वो जो सिग्नल स्ट्रेंथ है वो अच्छी। कैमरे से मैं अच्छी खासी डिस्टेंस के ऊपर हूँ और आवाज़ आपको पता चल रही होगी किस तरह की कैप्चर कर पा रहा है। नॉइस भी इसकी आप देख सकते हो, नॉइस कैंसलेशन कैसा है, मतलब किस तरह का कर रहा है इसके अंदर जो बिल्ट इन इन्होंने जो भी लगाया हुआ है। एम्बिएंट नॉइस है काफ़ी, परिंदे शरिंदे भी बोल रहे हैं, तो किस तरह की आवाज़ की क्वालिटी ये कैप्चर कर पा रहा है। मैं काफ़ी दूर गया हुआ था तो वहाँ पे मतलब डिस्टेंस भी अच्छा कवर कर लेता है, तो सही रहती है अगर आपने वायरलेसली दूर दूर से रिकॉर्डिंग करनी है।
तो देखो भाई, दोनों की डिटेल्स मैंने आपके साथ शेयर कर दी, सैंपल्स भी आपको दिखा दिए। चौबीस पच्चीस हज़ार रुपया boyalink की प्राइस है, अट्ठाईस तीस हज़ार रुपया S2 mini की प्राइस है। और दोनों थोड़ा बहुत कहीं ना कहीं पे कंप्रोमाइज़ है। अगर आप आउटडोर में, मैंने आपको सिचुएशन बताई ना, जब आप थोड़ा अपोजिट डायरेक्शन में वीडियो बनाते हो, मोस्टली इस तरह तो नहीं बनाई जाती, कैमरे को फेस करके बनाई जाती है, लेकिन वो एक सिचुएशन होती है जो टेस्ट करनी होती है, तो उसमें ज़रा boyalink थोड़ा ज़्यादा आगे पीछे हो रहा था, सिग्नल लॉस्ट कर रहा था। S2 mini बहुत कम चांसेस के अंदर कर रहा था वहाँ पे। ओवरऑल मुझे S2 mini ज़्यादा बेहतर लगा इन दोनों माइक्स में से। अगर आपने नया नया स्टार्ट लिया वीडियो कंटेंट क्रिएशन में, आपको एक अफोर्डेबल प्राइस में dual channel wireless mic चाहिए तो इन दोनों में से आप देख सकते हो, क्योंकि वैसे boya का अच्छा नाम है माइक की, अगर आप इक्विपमेंट वाली साइड के ऊपर जाते हो ना तो वहाँ पर। अब ज़ाहिर है कोई जो रोड माइक यूज़ करते हैं, रोड की क्वालिटी तो ऊपर है, लेकिन वो पचासी नब्बे हज़ार रुपया डॉलर की प्राइस बढ़ी है, एक पेटी के ऊपर चला जाना उसने, तो ये सीन है। तो देखो अभी मैंने मैंने खुद नहीं रोड यूज़ करा, मैं भी boya का माइक यूज़ कर रहा हूँ, ये भी S2 mic लगा हुआ है मेरे पास जो जिसके ज़रिए आवाज़ आ रही है। तो सारी कहानी मैंने आपको बता दी है। लोकली भी ये माइक अवेलेबल है, लिंक इनके डिस्क्रिप्शन में रख दूंगा। आपको जो अच्छा लगे वीडियो के कमेंट्स में मुझे भी बताना, और बाकी मेरे हिसाब से S2 mini ज़्यादा बेटर है। बाकी boyalink की जो सिचुएशन थी वो भी आपको बता दी। I hope कि चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन दबा लेना, फ्यूचर वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। ये वीडियो यहीं तक थी, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, अल्लाह हाफिज़।